नौ ग्रहों में सबसे शुभ धर्म व धन के ग्रह बृहस्पति अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। अप्रैल 2023 में बृहस्पति अपने मित्र मंगल की राशि मेष में जा रहे हैं, जहां वह मई 2024 तक रहेंगे। लेकिन यहीं वह राहु के साथ भी रहेंगे और गुरु चांडाल योग भी बनाएंगे। तो एक शुभ परिवर्तन और एक अशुभ योग, इन दोनों बातों का मिलाकर आप पर यानी सभी बारह राशियों पर गुरु के इस राशि परिवर्तन का एक साल के लिए क्या प्रभाव रहेगा और किस अच्छे उपाय से हम इस राशि परिवर्तन को अच्छा बनाएं, इस video में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। जय श्री गणेश। ओम नमः शिवाय। मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। बृहस्पति मेष राशि में अप्रैल 2023 में जा रहे हैं, जहां वह एक साल तक रहेंगे। इसका आप पर यानी सभी बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस video में विस्तार से इस बात पर मैं चर्चा करूंगा। video को शुरू से अंत तक कुछ हिस्सों में मैंने बांट दिया है। सबसे पहले यह देखेंगे यह राशि परिवर्तन कब हो रहा है, फिर देखेंगे कि बृहस्पति मेष राशि में क्या अच्छा परिणाम देते हैं और चूंकि यहाँ वह राहु के साथ भी बैठकर गुरु चांडाल योग बनाएंगे तो देखेंगे कि क्या समस्याएं दे सकते हैं। फिर तीन अच्छे उपाय मैं आपको बृहस्पति के लिए बताऊंगा इस राशि परिवर्तन को शुभ बनाने के लिए, और वह उपाय सभी बारह राशियों के लिए कॉमन होंगे, इसलिए हर राशिफल के साथ उन तीनों उपायों को बार-बार रिपीट न करके video के शुरू में ही मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद राशिफल की अलग-अलग चर्चा करेंगे। तो अगर आपको इन पूरे परिणाम को विस्तार से समझना है और उपायों को जानना है और तब अपना राशिफल भी जानना है तो आप video पूरा देखना जारी रख सकते हैं। सबसे पहले यह परिवर्तन कब हो रहा है, देखिए बृहस्पति बाईस अप्रैल 2023 को मेष राशि में जाएंगे, जहां वह एक मई 2024 तक रहेंगे। अब एक ही जैसा परिणाम पूरे वर्ष तो बृहस्पति देंगे नहीं, क्योंकि बृहस्पति की परिस्थिति बदलती रहेगी, यानी बृहस्पति के साथ ग्रहों का प्रभाव, कौन सा ग्रह बृहस्पति के साथ आके बैठ रहा है, कौन उसको देख रहा है, वह स्वयं कब वक्री हो रहे हैं, इन बातों से उनके परिणामों में बदलाव आता चला जाएगा। वह मैं अभी आपको आगे बताता रहूंगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि सबसे बड़ा जो बृहस्पति पर प्रभाव पड़ने वाला है वह है राहु का। राहु मेष राशि में ही है जब बृहस्पति यहाँ आ रहे हैं। राहु तीस अक्टूबर तक मेष राशि में रहेंगे, तो बृहस्पति और राहु मिलकर गुरु चांडाल योग बनाएंगे। इससे बृहस्पति के प्रभावों में उथल-पुथल जरूर होगी। यहाँ शनि की तीसरी दृष्टि से भी इन प्रभावों में और अधिक सघनता यानी इंटेंसिटी इनकी बढ़ जाएगी।
उसके बाद 30 अक्टूबर से 1 मई तक बृहस्पति लगभग अकेले रहेंगे, वह अपना प्रभाव देने के लिए स्वतंत्र होंगे। तो इस तरह से बृहस्पति का प्रभाव बदलता रहेगा। वक्री स्थिति की बात करें तो 4 सितंबर से लेकर 31 दिसंबर 2023 तक बृहस्पति वक्री भी रहेंगे। उस समय भी प्रभावों में बहुत बदलाव आ जाएगा, उन पर भी आगे चर्चा करेंगे। तीन नक्षत्र होते हैं इस राशि में, अश्विनी, भरणी और कृतिका। अलग-अलग समय पर बृहस्पति इन नक्षत्रों में रहेंगे और परिणाम फिर बदलते चले जाएंगे। तो बहुत सारे परिणाम बृहस्पति एक साल में देंगे, उन पर विशेष रूप से क्या प्रभाव होगा बृहस्पति का, आगे चर्चा करते हैं। देखिए, सबसे पहले बृहस्पति जब राशि परिवर्तन कर रहे हैं तो उन पर राहु केतु का अधिक प्रभाव रहेगा। सबसे पहले राहु के प्रभाव की बात करते हैं। 22 अप्रैल को बृहस्पति इस राशि में आएंगे। 2 और 2 4 और अप्रैल चौथा महीना, 4 नंबर अंक ज्योतिष में राहु का नंबर माना जाता है, तो राहु का विशेष प्रभाव रहेगा। और राहु तो स्वयं यहीं बैठे हुए हैं, 6 महीने तक गुरु के साथ बैठे रहेंगे तो प्रभाव और बढ़ जाएगा। उसमें भी ज्योतिष का एक नियम कहता है, कोई, कोई भी दो ग्रह जब एक राशि में 5 डिग्री ऑर्बिट के अंदर आ जाते हैं तो पूर्ण रूप से एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं और प्रभाव कंप्लीटली मर्ज हो जाते हैं। तो 5 डिग्री ऑर्बिट में मेष में बृहस्पति और राहु आएंगे 9 मई से लेकर 13 जून 2023 तक। इस दौरान आपको बहुत अधिक सतर्कता रखनी पड़ेगी। अब केतु के प्रभाव की बात करते हैं। 2023 में बृहस्पति इस राशि में आ रहे हैं। 2 और 2 4 और 3 7, 7 नंबर अंक ज्योतिष में केतु का नंबर माना जाता है। वहीं इस मेष राशि में पहला नक्षत्र अश्विनी भी केतु का ही होता है। तो 22 अप्रैल से लेकर 21 जून तक बृहस्पति पहले केतु के अश्विनी नक्षत्र में रहेंगे और उसके बाद फिर 27 नवंबर से लेकर 3 फरवरी 2024 तक फिर से वापस अश्विनी नक्षत्र में ही रहेंगे। तो केतु का भी बहुत प्रभाव पड़ेगा। तो आपने देखा साल केतु का और दिन राहु का। राहु केतु का बहुत अधिक प्रभाव पड़ने वाला है और उस पर आगे हम विस्तार से चर्चा भी करेंगे कि क्या प्रभाव पड़ेगा। यहीं अगर देखें तो ज्योतिष में गुरु को आशा, उत्साह, दया, करुणा, ईश्वर प्रेम और ज्ञान का ग्रह कहा गया। यानी Jupiter is the planet of compassion, optimism, wisdom, platonic love. और राहु को अपरिमित, अद्भुत और असीम कहा गया, पर चतुर, चालाक व छलिया भी। यानी Rahu is a planet of limitless possibilities but breaker of established customs. तो गुरु को अगर धर्म कहा गया तो राहु को अधर्म। यह गुरु और राहु का संयोग मेष राशि में सृष्टि के दो विरोधाभासी विचारधाराओं का मिलन है, मीटिंग ऑफ ऑपोजिट्स। तो यहाँ बहुत उथल पुथल भी बहुत सारे लोगों को होगी। गुरु भाग्य के भी ग्रह कहे जाते हैं और राहु उसको रोकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसी शिकायत करेंगे कि भाग्य खुल के साथ नहीं दे रहा या फ्री फ्लो ऑफ लक नहीं हो रहा है, काम चलते चलते रुक जाते हैं या रुक रुक के फंस फंस के चलते हैं। यह सबको प्रभाव देखने को मिलेगा और उपाय ज़रूर करने चाहिए। आगे मैं उन पर ज़रूर चर्चा करूंगा। केतु की अगर हम बात करें तो गुरु केतु के नक्षत्र में साल में बहुत अधिक समय तक रहेंगे। केतु भी ज्ञान और मुक्ति का ग्रह है। It is a planet of liberation. Brihaspati को ज्योतिष में गुरु कहा गया और केतु को शिष्य। तो यह गुरु शिष्य परंपरा के लिए, आध्यात्मिक ज्ञान की उन्नति के लिए बहुत अच्छा संयोग भी कहा जाएगा। यहीं अगर तीसरे प्रभाव की बात करें तो शनि की दृष्टि होगी। शनि कुंभ राशि से अपनी तीसरी दृष्टि से गुरु को मेष राशि में पूरे समय तक यानी पूरे एक साल तक देखते रहेंगे। शनि और गुरु जब एक साथ आते हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, जुड़ते हैं, तो आध्यात्मिकता में वृद्धि करते हैं। लेकिन यहाँ यह स्मूथ नहीं होगा क्योंकि राहु भी साथ में बैठे हुए हैं। तो राहु जब गुरु के साथ बैठेंगे, न्यू एज बिलीफ्स या कस्टम्स को जनरेट करते हैं, नए तरह की स्पिरिचुअलिटी, न्यू एज रिलीजन्स बहुत अधिक फ्लरिश करेंगे या लोग एस्टैब्लिश्ड रिलीजन को छोड़कर अपने अपनी मनमर्जी वाले पंथों में अधिक जाने का प्रयास या उन विचारधाराओं से अधिक प्रभावित होंगे, या यूं भी कहेंगे कि धर्म की हानि होगी। तो इससे भी आपको संभल कर रहना चाहिए। अब देखते हैं सबसे पहले कि गुरु मेष राशि में जाते हैं तो क्या अच्छा परिणाम देते हैं। देखिए, मेष पहली राशि है काल पुरुष कुंडली की, यानी शुरुआत की राशि है, एक्शन। गुरु नॉलेज है। तो यहाँ हम यूं कह सकते हैं कि फास्ट प्रोसेसिंग ऑफ नॉलेज, यानी गुरु मेष राशि में होता है तो दिमाग तेजी से काम करता है, क्विक विट देता है बृहस्पति इस राशि में। This is a very good transit for lawyers, managers, motivators, public speakers, doctors, even sports person. यानी जहां भी फटाफट लॉजिक लाना है या तेजी से एक्शन लेना है, उन सब लोगों के लिए बृहस्पति का गोचर अच्छा प्रभाव देगा। दूसरा अच्छा परिणाम देखिए, मेष राशि मंगल की राशि है जो बृहस्पति के मित्र हैं, तो मित्र राशि में जा रहे हैं। इसमें तीन नक्षत्र आते हैं, अश्विनी, भरणी, कृतिका। अश्विनी के मालिक केतु और कृतिका के सूर्य, दोनों ही बृहस्पति के मित्र हैं, यानी दो मित्र नक्षत्र भी आते हैं यहाँ पे, इसलिए भी बृहस्पति अच्छा परिणाम देते हैं। मेष राशि धर्म की राशि है, बृहस्पति भी धर्म के ग्रह हैं, इसलिए इस राशि में बृहस्पति अच्छे। मेष अग्नि तत्व की राशि और गुरु को भी शास्त्रों में अग्नि का पुत्र कहा गया। गुरु के एक हाथ में वेद है, अग्नि को भी जात वेदा कहा गया, यानी जिसको हर वेद की जानकारी है, ज्ञान है।
इसलिए भी गुरु अग्नि राशि में अच्छा परिणाम देते हैं। गुरु पवित्रता को दिखाते हैं। अग्नि में भी तो सभी अशुद्धियाँ भस्म हो जाती हैं। गुरु का एलिमेंट क्या है? सोना। सोना किसमें निखरता है? आग में निखरता है। तो ट्रांसफॉर्मेशन होगा यहाँ पे, यानी ज्ञान में वृद्धि होगी, ज्ञान में कुशलता बढ़ेगी, योग भी मिलेगा और भोग भी गुरु की इस राशि में। तो योग कर्मसु कौशलम, योग कर्म करने की कुशलता को ही योग कहते हैं, ऐसा गीता कहती है। गीता के चौथे अध्याय के अड़तीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं, न ही ज्ञानेन सदृशम पवित्रम ही विद्यते तत्स्वयं योग संसिद्ध काले नात्मनि विन्दति। यानी इस धरती पर ज्ञान के समान पवित्र करने वाला और कुछ नहीं, और गुरु उसी ज्ञान के प्रतीक ग्रह हैं। तो ज्ञान में वृद्धि जरूर करेंगे। अब एक और अच्छी बात, मेष राशि का सिंबल क्या है? भेड़। भेड़ क्या दिखाता है? संतुलन को। देखा है कभी? भेड़ पहाड़ पर, तीखी चट्टानों पर, खड़ी चट्टानों पर सीधे चल जाती है, चढ़ जाती है, इसलिए भेड़ संतुलन को दिखाती है। बृहस्पति नौ ग्रहों में पांचवें ग्रह हैं, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध और फिर बृहस्पति, और बृहस्पति के बाद शुक्र, शनि, राहु, केतु, यानी नौ ग्रहों में बृहस्पति ठीक बीच वाले हैं, पाँच, यानी बैलेंस को दिखाते हैं, संतुलन के ग्रह हैं। संतुलन से आनंद आता है, बैलेंस is bliss. बृहस्पति को विष्णु का स्वरूप कहा गया। भगवान विष्णु का क्षीर सागर में आपने चित्र देखा है, आनंद से लेटे हुए हैं, बैलेंस की अवस्था में, इसीलिए मुस्कुराते रहते हैं। भगवान को आनंद स्वरूप कहा गया। जो बैलेंस रहेगा वो हमेशा प्रसन्न रहेगा, इसलिए बृहस्पति मेष राशि में अच्छा परिणाम इसलिए भी देते हैं। देखिए, यह युग परिवर्तन भी कहा जा सकता है बृहस्पति का इस राशि में जाना, क्योंकि बारह राशियों में जब बृहस्पति एक चक्कर पूरा कर लेते हैं मेष से मीन तक, तो धर्म का एक युग परिवर्तन होता है। तो अब मेष राशि में फिर से आए हैं, तो 2023 से 2035 तक का जो यह समय है विश्व में बड़ी घटनाओं को जन्म देगा, सभी लोग विस्तृत रूप से प्रभावित होंगे। देखिए, 12 वर्ष में ही महाकुंभ लगता है, यानी धरती का एक साल देवताओं का एक दिन होता है। इसीलिए देवता अपना दिन जब बदलते हैं तो बृहस्पति की राशि बदलती है। बृहस्पति इस राशि में जा रहे हैं महाकुंभ, यानी कुंभ से हम इसको जोड़ सकते हैं। कुंभ समुद्र मंथन हुआ था तभी निकला था। समुद्र मंथन से राहु का गहरा संबंध है जो अभी बृहस्पति के साथ बैठे हुए हैं। गुरु और राहु जब एक साथ मिलते हैं तो क्रिटिकल थिंकिंग देते हैं और साइंटिफिक टेम्पर। साइंस की नई नई इन्वेंशंस होती हैं, इवोल्यूशंस होते हैं, लेकिन यह सब कुछ स्मूथली नहीं होता है। क्यों? क्यों?
गुरु श्रद्धा है और राहु सवाल है, इसलिए जो भी कुछ होगा वह उथल-पुथल के साथ ही होगा। गुरु धन का भी कारक है, फाइनेंस के मार्केट्स का रूलर है और राहु जब यहाँ आएगा तो फाइनेंस सेक्टर में उठा पटक बहुत अधिक होगी। समाज के लिए भी यह परिवर्तन का दौर होता है। सोसाइटी में इम्प्लोजन्स होते हैं, यानी लोगों में मनमानी करने की प्रवृत्ति बढ़ जाती है। बड़े लोगों की बात नहीं मानना या ज्ञानी लोगों की बातों से अलग अपनी बातें चलाने की कोशिश करना, यही गुरु और राहु के एक साथ आने का गुरु चांडाल दोष का निगेटिव रिजल्ट है। 2023 से 2035 तक हमें पूरे वर्ष यानी इन 12 सालों में समाज में नई गति और नए डायरेक्शंस देखने को ज़रूर मिलेंगे। अब गुरु और राहु शुभ होते हैं और अशुभ होते हैं, तो उनके क्या परिणाम होते हैं उन पर मैंने विस्तृत वीडियोस बनाए हैं जिनके स्क्रीनशॉट्स अभी आप देख रहे होंगे। इस वीडियो की समाप्ति पर उन वीडियोस को मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो उन्हें खोलकर देख सकते हैं, तो आपको और भी अच्छे गुरु और राहु से संबंधित उपाय और जानकारियाँ मिल जाएंगी। अब देखते हैं कि क्या समस्याएं आएंगी और क्या उपाय करने चाहिए, लेकिन उससे पहले एक विनम्र निवेदन, अभी तक अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को भी ज़रूर दबा दीजिए। आपके इस ग्रह गोचर से संबंधित अगर कुछ सवाल हैं तो कमेंट मुझे कर सकते हैं, मैं अधिक से अधिक लोगों के कमेंट का जवाब देने की भरसक कोशिश करूंगा। तो देखते हैं कि क्या निगेटिव रिजल्ट गुरु यहाँ पे हमें देख सकते हैं। देखिए, जैसा मैंने बताया था, यह मेष राशि जो है वह पहली राशि है। पहला यानी स्वेल्फ यानी स्व, स्वयं। गुरु उदारता का ग्रह है, तो गुरु यहाँ बंध जाता है, बिकम्स सेल्फ सेंटर्ड। यहाँ यह एक समस्या आ सकती है। राहु भी यहाँ बैठा हुआ राहु स्वार्थ का ग्रह है, तो गुरु जब राहु के साथ मिलता है तो असंतुष्टि बढ़ जाती है, व्यक्ति कान का कच्चा हो जाता है, विद्रोही स्वभाव भी हो जाता है। क्यों? क्योंकि वह अपने मन के चलाना चाहता है, बड़े लोगों की बात यानी एस्टैब्लिश्ड बातों को मानने से इनकार करता है। मेष और राहु दोनों ही ईगो को दिखाते हैं और गुरु ज्ञान का ग्रह है, तो यहाँ पे ईगो ऑफ नॉलेज हो जाएगा। शास्त्रार्थ यानी एग्रेसिव शो ऑफ नॉलेज, कि यह मैं जो कह रहा हूँ यही होना चाहिए, मैं ही सबसे अधिक जानता हूँ, मेरी बात नहीं मानोगे तो बहुत नुकसान हो जाएगा तुम्हारा। और फॉल्स गुरु जो होते हैं ना, जो यह कहते हैं कि बस जो मैं बोल रहा हूँ वही सही है, गुरु और राहु मिलने से ऐसा ही होता है। तो ज्ञान तो है गुरु में, लेकिन वह ज्ञान मिसडायरेक्टेड है। आपको ऐसे लोगों से बचना चाहिए। आपके स्वभाव में भी अगर ऐसी बातें आ रही हैं तो उनसे भी आपको सावधान रहना चाहिए। देखिए, मेरे गुरु जी कहते थे, गुरु और राहु गुरु चांडाल दोष जो है वह पुराने जन्म के गुरु के ऋण को दिखाता है। इसलिए गुरु ऋण से बचने का प्रयास कीजिए, यानी गुरुओं की सेवा कीजिए जो इस जन्म में आपके गुरु हैं। अब यहाँ शनि की तीसरी दृष्टि भी होगी। जैसा मैंने कहा था, स्पिरिचुअलिटी के लिए अच्छा है, but it is not good if the person is not spiritually oriented, then it limits growth. Health issues भी बहुत सारे होते हैं, खासतौर पे यहाँ मेष राशि को देख रहे हैं, शनि जो उनकी नीच राशि है जिसमें राहु बैठे हुए हैं, तो गले से ऊपर शरीर के जो अंग है, यानी नेक एंड नेक से ऊपर, स्पेशली ब्रेन, फेस का एरिया, वहाँ पे समस्याएँ दे सकते हैं। उपाय हमको क्या करने चाहिए, कुछ उपाय हैं जो बता देता हूँ। पहला, नीम के पानी से नहाना चाहिए। अच्छा उपाय होता है मेष राशि में अगर गुरु और राहु एक साथ हो, बहुत लाभ मिलता है। दूसरा उपाय, सप्त धान्य का दान देना चाहिए, यानी सात तरह के अनाज को एक साथ मिलाकर उन्हें दान देने से भी राहु के बुरे प्रभावों से मुक्ति मिलती है। सात तरह के धान कौन से हैं? गेहूं, चावल, चना, जौ, दिल, तिल, उड़द और मूंग। यह सात धान को अलग-अलग मिलाकर उनकी पोटली बना लीजिए और इनको आप दान कर सकते हैं। भविष्य पुराण में नवनाग मंत्र दिया हुआ है राहु केतु की शांति के लिए, बहुत अच्छा है। स्पेशली अगर गुरु के साथ राहु मिल जाए तो इस मंत्र को पढ़ने से बहुत लाभ होता है। मंत्र है अनंतम वासुकीम शेषम पद्मनाभम च कंबलम शंखपालम धार्तराष्ट्रम तक्षकम कालियम तथा एतानि नौ नामानि नागानं च महात्मनां सायं काले पठेन्नित्यं प्रातः काले विशेषतः तस्मै विषभयं नास्ति सर्वत्र विजयी भवेत्। इन नौ नागों के नाम को जो लेता है सुबह और शाम, उसको किसी तरह के शत्रु, बाधा या विष भय या चोट का डर नहीं रहता है, ऐसा भविष्य पुराण कहता है। गुरु जब मेष राशि में आ रहे हैं, मेष गति की राशि है, चोट चपेट सेहत की समस्याएँ दे सकते हैं क्योंकि राहु यहाँ बैठे हैं, इसलिए इस नौ नाग का मंत्र पढ़ने से आपको स्वास्थ्य संबंधी भी समस्याएँ दूर होंगी और धन संबंधी समस्याएँ भी दूर होंगी, क्योंकि धन पर नागों का भी अधिकार माना गया है। राहु केतु धन देते हैं, इसलिए राहु केतु को खास तौर पर राहु को कलयुग का राजा माना गया, यानी माया देने वाला ग्रह।
तो इन सारे उपायों को करने से भी आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। तुला राशि के लिए बृहस्पति का गोचर आपके सातवें भाव से हो रहा है, विवाह और व्यापार के घर से। बृहस्पति केंद्र स्थानों से गोचर करते हुए अच्छा परिणाम देते हैं, क्योंकि सारे शुभ ग्रह केंद्र स्थानों से अच्छा गोचर मानते हैं, इसलिए बृहस्पति आपको काम में एक्सपेंशन ज़रूर देंगे। हालांकि बृहस्पति आपकी राशि के स्वामी शुक्र के मित्र नहीं हैं और अकारक ग्रह माने जाते हैं, यानी तीसरे छठे घर के मालिक, लेकिन चूंकि उनका गोचर केंद्र से हो रहा है और मित्र की राशि में हो रहा है, जो आपकी राशि से दूसरे यानी धन भाव के स्वामी हैं मंगल, इसलिए उस मंगल की राशि में गोचर करने से बृहस्पति आपको अच्छा परिणाम धन के मामले में ज़रूर देंगे। हालांकि कार्य क्षेत्र में आपकी विषमताएं रहेंगी, यानी चैलेंजेस तो रहेंगे, क्योंकि है तो बृहस्पति छठे घर के ही स्वामी, चैलेंजेस तो रहेंगे और वह राहु के साथ हैं, इसलिए आपको ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो स्मूथ फेस्ड विलेन होंगे, यानी कहेंगे कुछ और और करेंगे कुछ और। इन बातों से आपको संभल कर रहना चाहिए। अगर आप स्ट्रीट स्मार्ट हैं, जो गुरु और राहु एक साथ मिलने पर व्यक्ति बनता है या बन सकता है, तो फिर आपके लिए बहुत अच्छा है। नए काम आपको मिलेंगे। एक्सपेंशन के लिए बृहस्पति बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि गुरु और राहु दोनों ही एक्सपेंशनिस्ट यानी विस्तारवादी ग्रह हैं। जहाँ भी बैठते हैं उस जगह की एक्सपेंशन ज़रूर करते हैं। यहाँ से बृहस्पति की पांचवी दृष्टि सीधे जा रही है आपके ग्यारहवें भाव पे, यानी इनकम के घर पे। तो बृहस्पति जहाँ देखते हैं उस घर में वृद्धि ज़रूर लाते हैं। तो आपकी आय को बृहस्पति बढ़ाने का कार्य करेंगे और आपके कॉन्टैक्ट्स भी बढ़ाने का काम करेंगे, यानी आपका इन्फ्लुएंस बढ़ेगा। यहाँ से बृहस्पति की सातवीं दृष्टि तो आपकी राशि के ऊपर जा ही रही है, तो बृहस्पति जब भी राशि को देखते हैं तो भी इन्फ्लुएंस बढ़ता है व्यक्ति का, यानी प्रभाव बढ़ता है। बृहस्पति की नवीं दृष्टि आपके तीसरे घर पे जा रही है। तीसरा घर हमारी हिम्मत को दिखाता है, तो हिम्मत आपकी बढ़ी रहेगी। भाग दौड़ भी बढ़ाते हैं बृहस्पति तीसरे घर को देखते हैं तो, तो भाग दौड़ बढ़ी रहेगी, काम चलता रहेगा, आगे भी बढ़ता रहेगा, लेकिन सूझबूझ आपको बहुत अधिक रखनी पड़ेगी। गुप्त शत्रु भी बढ़ेंगे आपके। किसी तरह के कंपटीशन में है तो आपको बहुत अधिक सोच समझकर आगे बढ़ना पड़ेगा। हालांकि यहाँ शनि की तीसरी दृष्टि रहेगी गुरु और राहु दोनों के ऊपर, लेकिन शनि आपकी राशि के लिए तो सबसे अच्छे प्लैनेट है और अभी आपके पांचवें घर से लक्ष्मी स्थान से गोचर कर रहे हैं। उसकी दृष्टि गुरु को लाभ ही देगी, यानी गुरु के लिए अच्छी होगी वह दृष्टि, लाभ आपको ज़रूर देगी। यहाँ पर जब आपका शुक्र मजबूत होगा आपको इस गुरु के पूरे लाभ मिलेंगे। जब शुक्र कमज़ोर होगा तो आपको इस शुक्र के लाभ या गुरु के लाभों में कमी आ जाएगी, नुकसान भी हो सकता है। तो शुक्र को मजबूत रखिए, यानी देवी आराधना करते रहिए। और वीडियो के शुरू में जो मैंने बृहस्पति के उपाय दिए हैं उनको अवश्य करिएगा, तो गुरु का यह गोचर आपको मिले जुले लेकिन कुछ अच्छे परिणाम जरूर देकर जाएगा।
वृश्चिक राशि के लिए बृहस्पति का गोचर आपके छठे भाव से होगा। बृहस्पति आपके दो पॉजिटिव घरों के मालिक हैं, यानी राशि के दूसरे घर और राशि के पांचवें घर के, दोनों लक्ष्मी स्थान के मालिक हैं। आपकी राशि के स्वामी मंगल की ही दूसरी राशि मेष में जा रहे हैं, यानी एक तरह से कहा जाए तो बृहस्पति का गोचर आपकी ही राशि में हो रहा है, आपकी दूसरी राशि मेष में। तो राशि स्वामी की ही राशि में गोचर करने पर बृहस्पति अच्छा परिणाम देंगे, जो कि आपके मित्र भी हैं। लेकिन यह जरूर कहना पड़ेगा कि बृहस्पति छठा गोचर कर रहे हैं, छठा गोचर शुभ ग्रहों को पसंद नहीं होता है, तो यहाँ आपको कॉन्फ्लिक्ट्स तो ज़रूर बढ़ाएंगे। बहुत अधिक सोच समझकर और सूझबूझ से आपको कॉन्फ्लिक्ट से बचना पड़ेगा। जो लोग लॉयर हैं, डॉक्टर्स हैं, हीलर्स हैं, कंसल्टेंट्स हैं, उन सब के लिए बहुत अच्छा है। जो कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट करते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है। इंटरलोक्यूटर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। कहीं दो लोग झगड़ा कर रहे हैं, आप जाएंगे सुलझा देंगे, यह एक अच्छी बात है। इसलिए मैंने कहा लॉयर्स के लिए बहुत अच्छा है। जो लोग रोगों से लड़ते हैं यानी डॉक्टर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। तो मेडिकल फील्ड्स में जो लोग हैं, चाहे डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं या फार्मेसी स्टोर चलाते हैं, उनकी भी बात कर रहा हूँ, या मैन्युफैक्चरिंग, ड्रग मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनके लिए भी, उन सब के लिए बृहस्पति का यह गोचर अच्छा रहेगा। राहु के साथ है और उस पर शनि की तीसरी दृष्टि भी है। जो लोग भी प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट के क्षेत्रों से हैं उनके लिए भी यह गोचर अच्छा है। लेकिन फिर भी समस्या आपको शत्रु से होगी और रोग से होगी, रोगों की वृद्धि हो जाएगी। खास तौर पर अप्रैल मई के उन दिनों में जब मैंने बताया था वीडियो के शुरू में ही कि गुरु और राहु ऑर्बिट में पाँच डिग्री के अंदर में रहेंगे, उन दिनों में तो आपको बहुत अधिक सतर्क सावधान रहना पड़ेगा। प्लीज़ उस वीडियो के शुरू में जो मैंने डेट्स बताई हैं उनको ध्यान रखिएगा और वीडियो में जो उपाय मैंने दिए हैं शुरू में ही वह भी ज़रूर कीजिएगा। यहाँ से बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके कर्म स्थान पर जाएगी, अच्छी बात है, काम में इंक्रीमेंट देंगे। बृहस्पति नवीं दृष्टि से आपके दूसरे भाव को यानी लक्ष्मी स्थान को देखेंगे जहां उनकी स्वयं की ही राशि है, तो काम में इंक्रीमेंट्स के साथ धन में भी इंक्रीमेंट देंगे। और सातवीं दृष्टि से आपके बारहवें घर को देखेंगे, यानी घूमने फिरने के योग तो हैं ही, तो खर्चे आपके बृहस्पति बढ़ा रहे हैं, लेकिन साथ में पॉजिटिव चीज़ें भी दे रहे हैं। सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा और शत्रु संकट से बचाव रखिएगा, तो बृहस्पति का यह गोचर आपका ठीक ठीक निकल जाएगा। धनु राशि के लिए बृहस्पति का गोचर सबसे शुभ माना जा सकता है सभी राशियों में, इसलिए भी क्योंकि बृहस्पति आपकी राशि के स्वामी हैं और राशि से पांचवें भाव से गोचर करेंगे, जो मंत्र का और संतान का भाव है। बृहस्पति इन्हीं चीज़ों के कारक माने जाते हैं और बृहस्पति यहाँ अपने मित्र मंगल की राशि में होंगे।
और यहाँ से अपनी नवी दृष्टि से वह आपकी राशि को भी देखेंगे, यानी स्वयं की राशि को, तो प्रभाव क्षेत्र में यानी स्टेटस में वृद्धि करेंगे। यहाँ से बृहस्पति अपनी सातवीं दृष्टि से आपके ग्यारहवें आय के घर को भी देखेंगे, इनकम को, तो इनकम को भी बढ़ाएंगे। पांचवी दृष्टि से नवें धर्म के घर को देखेंगे, भाग्य को, तो भाग्य की भी वृद्धि करेंगे। तो भाग्य बढ़ गया, इनकम बढ़ गई और स्टेटस बढ़ गया, फिर और क्या बचा? संतान की वृद्धि होगी ही। सब कुछ यहाँ बृहस्पति अच्छा करते हुए दिख रहे हैं। अब आप लोगों की शनि की साढ़े साती भी समाप्त हुई है और राशि के स्वामी भी मजबूत राशि में आ चुके हैं। हाँ, राहु उन्हें ज़रूर कुछ तंग करता रहेगा, क्योंकि यहाँ गुरु राहु के साथ भी हैं, इसलिए कुछ समस्याएं तो पांचवें घर से यानी धन संबंधी आपको झेलनी पड़ सकती हैं। अचानक पैसे का नुकसान राहु करवा सकते हैं आपको, इसमें आपको सतर्क रहना चाहिए। विशेष तौर पर जो वीडियो के शुरू में ही जो मैंने बताया था कि राहु और गुरु एक ही ऑर्बिट में पाँच डिग्री के अंदर जब रहेंगे अप्रैल मई के उन दिनों में, तो उन दिनों में आपको विशेष तौर पर सतर्क रहना चाहिए। वीडियो के शुरू में ही मैंने वो डेट्स बता दी हैं, तो उनका आपको ध्यान रखना चाहिए और जो उपाय मैंने दिए हैं उन्हें आप ज़रूर करिएगा। मकर राशि के लिए बृहस्पति का गोचर आपके चौथे केंद्र भाव से हो रहा है। हालांकि बृहस्पति का केंद्र का गोचर शुभ माना जाता है, तो कुछ अच्छे परिणाम आपको बृहस्पति ज़रूर देंगे, लेकिन बृहस्पति आपकी राशि के लिए अच्छे ग्रह नहीं माने जाते हैं। वह बारहवें घर के खर्चे के घर के मालिक हैं, तो आपके खर्चे बढ़ाएंगे। अचानक कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट कराएंगे जो आपने प्लान नहीं किया होगा। खास तौर पर नया घर या नई गाड़ी लेने के बहुत सारे योग आपके बन रहे हैं, या घूमने फिरने पर बहुत अधिक खर्च। यहाँ एक ही बात अच्छी हो सकती है, जो लोग ट्रांसफ़र चाहते हैं कहीं जाना या विदेश तक जाना चाहते हैं, उनके लिए तो परमानेंट रेजिडेंसी के बड़े अच्छे योग बृहस्पति लेकर यहाँ आ रहे हैं। शनि की साढ़े साती चल रही है, काम में भी परिवर्तन लेकर आएंगे। खासतौर पर जो लोग भी जीवन में शनि की दूसरी साढ़े साती से गुजर रहे हैं उनके लिए तो बृहस्पति का यहाँ मेष राशि में आना और अपनी सातवीं दृष्टि से आपके दसवें कर्म स्थान को देखना काम में बदलाव जरूर लाएगा, क्योंकि बृहस्पति आपके बदलाव के कारक हैं, यानी आपके तीसरे और बारहवें घर के, जहाँ से हम बदलाव का विचार करते हैं। यहाँ से बृहस्पति पांचवी दृष्टि से आठवें घर को देखेंगे, नवीं दृष्टि से बारहवें घर को देखेंगे, चौथे में स्वयं बैठे हैं। चार आठ बारह तीनों को मोक्ष त्रिकोण कहते हैं, तो धर्म के लिए बहुत अच्छा परिणाम देंगे, लेकिन सांसारिकता के लिए बृहस्पति आपके बहुत अच्छे नहीं माने जा सकते हैं। तो लाइफ बैलेंस में आपको जीनी पड़ेगी, बहुत अधिक एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा तो सुखी रहेंगे। धर्म में वृद्धि रुचि बढ़ाएंगे तो उसमें आपको चार गुनी अधिक तरक्की मिलेगी। तो बृहस्पति इस साल से अगले साल आपको धर्म में रुचि बढ़ाएंगे और धार्मिक वृद्धि करेंगे। धन और बाकी चीज़ों के लिए कुछ बहुत विशेष शुभ गोचर नहीं है। विशेष तौर पर जब राहु के साथ भी यहाँ होंगे तो वीडियो के शुरू में जो मैंने बताया था ऑर्बिट में एक ही ऑर्बिट में पाँच डिग्री के अंदर रहेंगे। अप्रैल मई के उन दिनों की जो मैंने चर्चा की थी उन दिनों में विशेष ध्यान रखिएगा और वीडियो में जो मैंने उपाय शुरू में बताए हैं उनको भी आप ज़रूर कीजिएगा। कुंभ राशि के लिए बृहस्पति का गोचर आपके तीसरे घर से हो रहा है। तीसरे घर का बृहस्पति न्यूट्रल माना जाता है, लेकिन चूंकि यहाँ वह मेष राशि में बैठा है जो मंगल की राशि है, जो आपके दसवें कर्म भाव का स्वामी है, इसलिए काम में नई शुरुआत लेकर आ रहा है। तीसरा भाव नई शुरुआत को भी दिखाता है। शनि की साढ़े साती भी आप लोगों की चल रही है और शनि की तीसरी दृष्टि भी है इस बृहस्पति पर, और यहाँ राहु भी हैं साथ बैठे हुए, जो परिवर्तन के ग्रह हैं गुरु के साथ बैठने पर। तो जिन लोगों की भी जीवन की शनि की दूसरी साढ़े साती चल रही, वह अपने लाइफ में काम में कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन देखेंगे। जॉब वाले बिजनेस में, बिजनेस वाले जॉब में चले जाएंगे, इस हद तक बड़ा परिवर्तन आएगा। यहाँ से बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके सातवें भाव पे होगी, यानी विवाह और व्यापार के घर पे। यहाँ से वह नवी दृष्टि से आपके इनकम के घर को भी देखेंगे, एलेवेंथ हाउस को, इनकम को परिवर्तित करेंगे, बढ़ाएंगे भी, और सातवीं दृष्टि से धर्म को, घर को देखेंगे, नवें भाव को, भाग्य को देखेंगे। तो जो लोग भी परिवर्तन के लिए तैयार हैं उनके लिए भाग्य उनका साथ ज़रूर दे देगा। हालांकि राहु के साथ बैठे हैं तो कुछ समस्याओं के बिना यह परिवर्तन तो नहीं होगा, साढ़े साती भी चल रही है। विशेष तौर पर गुरु राहु जब एक ही ऑर्बिट में पाँच डिग्री के अंदर में आ जाएंगे, जो वीडियो के शुरू में ही मैंने बताया अप्रैल मई के उन दिनों की बात, तो उन दिनों में आपको बहुत सतर्क रहना पड़ेगा, किसी नए काम से बचिएगा। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं उन्हें भी आप कर देंगे तो आपके लिए लाभ रहेगा। मीन राशि के लिए बृहस्पति का गोचर आपके दूसरे भाव से हो रहा है। आपकी राशि के स्वामी हैं। बृहस्पति का दूसरा गोचर अच्छा होता है। हालांकि आप लोगों की शनि की साढ़े साती शुरू हो गई है और शनि अपनी तीसरी दृष्टि से देख भी रहे हैं बृहस्पति को, जो स्वयं राहु के साथ बैठे हुए हैं दूसरे घर में, तो खर्चे आपके बढ़ाने वाले हैं। परिवार में कोई इन्वेस्टमेंट होगा जिसकी वजह से आपको अपने जमा धन को निकालना पड़ेगा और खर्च करना पड़ेगा। काम में भी, प्रोफेशन में भी चेंजेस होते हुए दिख रहे हैं। खास तौर पर जिन लोगों की भी जीवन में शनि की दूसरी साढ़े साती आई है मीन राशि वाले लोगों को, उनके काम में बहुत बड़ा चेंज हो जाएगा। इतना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन होगा कि जॉब वाले बिजनेस में, बिजनेस वाले जॉब में इस लेवल का ट्रांसफॉर्मेशन बृहस्पति आपको दे सकते हैं। तो परिवर्तन का समय आ चुका है, उसके लिए तैयार हो जाइए। रैश डिसीजन से बचिएगा। खास तौर पर बृहस्पति राहु एक ही साथ हैं, आपकी राशि के स्वामी राहु के साथ हैं, और यह दोनों मेष राशि में जब एक ही ऑर्बिट में पाँच डिग्री के अंदर आ जाएंगे तो आपको बहुत सतर्कता बरतनी पड़ेगी। वीडियो के शुरू में ही मैंने बताया है कि एक ही ऑर्बिट में पाँच डिग्री में अप्रैल मई के किन दिनों में बृहस्पति राहु साथ रहेंगे, उन दिनों में आपको कोई भी बड़ा काम नहीं करना है। बहुत अधिक सतर्कता सावधानी आप बरत कर रहिएगा, नहीं तो आपको नुकसान देखने को मिलेगा। यहाँ से बृहस्पति पांचवी दृष्टि से शत्रु भाव को देखेंगे तो आपको बुद्धि से शत्रुओं पर विजय दिलाने के लिए प्रयास जरूर देंगे। आपके आठवें भाव को भी सातवीं दृष्टि से देखेंगे तो जो लोग भी धार्मिकता में आगे हैं या फाइनेंशियल एडवाइजर्स हैं, प्लानर्स हैं, शेयर मार्केट का काम करते हैं, उनके लिए भी अच्छा योग देंगे। और यहाँ से नवी दृष्टि से आपके कर्म स्थान को देख ही रहे हैं तो काम में तो परिवर्तन लेकर बृहस्पति आएंगे ही। तो हम यह कह सकते हैं कि यहाँ शनि की तीसरी दृष्टि और राहु का साथ होना और साढ़े साती का होना, तो इन सब की वजह से काम में बड़ा परिवर्तन आता हुआ दिख रहा है। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं, आप चाहें तो उन्हें कर सकते हैं, आपको लाभ होगा। अब बृहस्पति के राशि परिवर्तन का मेष से लेकर कन्या तक का जो वीडियो है, क्या प्रभाव पड़ेगा वह अभी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। बृहस्पति और राहु से जुड़े हुए और भी वीडियोस जिनमें उपायों की भी अच्छे उपायों की मैंने चर्चा की है, वह भी आप देख रहे होंगे। आप चाहें तो इन्हें भी देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है, आप चाहें तो इसे भी कर सकते हैं। ईश्वर हम सबका कल्याण करें। हरिओम।